Hello guys, welcome to Quant Study. अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपको ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस प्रोवाइड करते रहेंगे। आप हमारे साथ INSTAGRAM और TELEGRAM के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हम करेंगे नंबर नंबर सीरीज़ का पार्ट फोर। तो इसमें हम टेन क्वेश्चंस करेंगे। अगर आपने मेरे पहले पार्ट थ्री नहीं देखे तो वो भी देखिए, क्योंकि अगर आप वो देखेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा ईजी होगा ये वाला लेक्चर समझना। तो क्वेश्चन वन है इसमें one zero two eight, one zero one two, nine eighty, nine thirty two, eight sixty eight question mark. तो इसमें आप क्या कीजिएगा कि वीडियो पॉज कीजिए, फिर इसको खुद सॉल्व करने की ट्राई कीजिए, तो फिर आपको एक आइडिया लगेगा कि आपकी क्या ग्रोथ है। तो इस क्वेश्चन में देखिए, सबसे पहले हमारी वही अप्रोच होगी, one zero two eight, one zero one two, nine eighty, nine three two, eight six eight का डिफरेंस निकालेंगे। जब डिफरेंस निकाला तो डिफरेंस आया sixteen, thirty two, forty eight, sixty four. और उसके बाद जब हमने डबल डिफरेंस किया तो वो आया सिक्सटीन, सिक्सटीन, सिक्सटीन। जो एंड वाला डिफरेंस होगा वो भी सिक्सटीन आएगा। तो जब सिक्सटीन डिफरेंस आएगा तो ऊपर वाली टर्म क्या बनेगी, सिक्सटी फोर प्लस सिक्सटीन एटी। और ये एटी किसका डिफरेंस है, एट सिक्सटी एट और क्वेश्चन मार्क वाली टर्म का। तो एट सिक्सटी एट को जब मैं उससे सब्ट्रैक्ट करूँगा तो ये आंसर आया सेवन एटी एट। तो सब्ट्रैक्ट क्यों किया, क्योंकि ये जो सीरीज़ है ये डिक्रीजिंग है, इसलिए वहाँ पे नेगेटिव साइन मैंने मेंशन किया हुआ है। सेकंड क्वेश्चन है six eighteen forty two ninety one eighty six question mark. तो वही अप्रोच के साथ हम आ जाएंगे, डिफरेंस अप्रोच। तो डिफरेंस आया सिक्स और एटीन का ट्वेल्व, एटीन और फोर्टी टू का ट्वेंटी फोर, फोर्टी टू और नाइन्टी का forty eight, one eighty six, ninety और वन एटी सिक्स का नाइन्टी सिक्स और क्वेश्चन मार्क। और जब हमने डबल डिफरेंस किया तो आया twelve, twenty two, twenty four, forty eight. तो भाई यहाँ पे देखिए कि मैं आगे भी कर सकता हूँ उसको, जो मैंने एक और स्टेप किया है, बट जब आप ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और फोर्टी एट देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो डबल हो रहा है। तो जब डबल होगा तो मैं आगे वाली टर्म पता लग जाएगी मुझे नाइन्टी सिक्स, तो आपको आगे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको फर्स्ट स्टेप से ये चीज़ पता लगती है तो आप सेकंड स्टेप पे मत जाना, क्योंकि वो टाइम लेगा। अगर नहीं आपको आइडिया है, कोई टर्म्स ज़्यादा बड़ी दिख रही हैं, तो आप नीचे वाले स्टेप पे भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा नाइन्टी सिक्स आया जब, तो नाइन्टी सिक्स के साथ नाइन्टी सिक्स किसका डिफरेंस होगा, नाइन्टी जो ऊपर वाली टर्म है नाइन्टी सिक्स और उसके सामने जो ब्लैंक है और वो टर्म बनेगी one ninety two, one ninety two difference है वन एटी सिक्स और क्वेश्चन मार्क का, तो one eighty six plus one ninety two आया थ्री सेवेंटी एट। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है five twelve twenty six forty seven seventy five question mark. तो इस क्वेश्चन में भी वही अप्रोच के साथ जाएंगे।
सबसे पहले हमने डिफरेंस निकाला तो फाइव और ट्वेल्व का सेवन, ट्वेल्व और ट्वेंटी सिक्स का फोर्टीन, ट्वेंटी सिक्स और फोर्टी वन सेवन का ट्वेंटी वन, फोर्टी सेवन और सेवेंटी फाइव का ट्वेंटी एट और ब्लैंक। जब हमने एक और डिफरेंस निकाला इसका तो वहाँ पे क्या आया, सेम आया सेवन सेवन सेवन। तो उसकी जो नेक्स्ट वाली टर्म होगी उसका भी डिफरेंस आएगा सेवन, और ऊपर जो हमारा seven forty twenty one twenty eight के साथ नेक्स्ट वाली टर्म आएगी twenty eight plus seven thirty five. Thirty five किसका डिफरेंस होगा, सेवेंटी फाइव और क्वेश्चन मार्क का। तो जब हमने उसके साथ ऐड किया तो आया वन वन ज़ीरो। तो ये मैंने ऐड इसलिए की क्योंकि ये टर्म, ये जो सीरीज़ है ये इंक्रीज़ हो रही है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty six forty five sixty three ninety one twenty six question mark. तो इस क्वेश्चन में देखिए हमने क्या किया, नाइन जब डिफरेंस निकाला वही nine eighteen twenty seven thirty six. वही इसमें आप एक और स्टेप कर सकते थे, बट यहाँ पे आपको विजिबल होगा कि nine eighteen twenty seven thirty six ये तो नाइन का मल्टीपल है, तो अगर नाइन का मल्टीपल फॉलो हो रहा है तो हमारी नेक्स्ट टर्म क्या आएगी, थर्टी सिक्स के बाद क्या आएगी, फोर्टी फाइव, क्योंकि नाइन का डिफरेंस आएगा। और ये क्या टर्म बनी, फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव किसका डिफरेंस होगा, वन ट्वेंटी सिक्स और क्वेश्चन मार्क का। तो मिसिंग टर्म क्या आएगी, one twenty six plus forty five is equal to one seventy one. Next question है twenty one thirty fifty five one zero four two two five question mark. तो इस क्वेश्चन में देखिए मैंने बताया था आपको कि जब आप डिफरेंस निकालेंगे तो देखिए यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है nine twenty five forty nine one two one. तो यहाँ पे आप एक और डिफरेंस भी कर सकते थे, बट अगर आपको स्क्वायर्स आएंगे तो इसलिए मैं स्क्वायर्स के लिए बोल रहा था कि अगर स्क्वायर्स करोगे आप तो ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो जाएगा फर्स्ट स्टेप में, क्योंकि आपको पता लग जाए कि वहाँ पे थ्री का स्क्वायर है, फाइव का स्क्वायर है, सेवन का स्क्वायर है, इलेवन का स्क्वायर है, और ये थ्री फाइव सेवन इलेवन क्या है, प्राइम नंबर्स हैं। और ये प्राइम नंबर्स है, प्राइम नंबर्स वो नंबर्स होते हैं जो किसी से भी डिविजिबल नहीं होते हैं, वन को छोड़ के उनमें फैक्ट, कॉमन फैक्टर क्या होता है, वन होता है। तो इसलिए ये प्राइम नंबर्स है। तो आपको नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या मिल जाएगा, थर्टीन का स्क्वायर यानी वन सिक्सटी नाइन। तो अगर आप इसको डिफरेंस वाले नेक्स्ट अप्रोच से भी, वो नेक्स्ट स्टेप में डिफरेंस भी कर सकते थे, वहाँ पे आता नाइन और ट्वेंटी फाइव का डिफरेंस होता सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव और फोर्टी नाइन का ट्वेंटी फोर, तो ऐसे ही आगे वन ट्वेंटी वन और फोर्टी नाइन का होता सेवेंटी टू। तो ऐसे ही आप कर सकते थे, बट वो एक लेंथी प्रोसेस होता, तो उसको हमने टाइम बचाना है अपने एग्ज़ाम में, तो आप ये इजी स्टेप हो जाएगा आपके लिए। तो ये क्वेश्चन आपका एक ही स्टेप में ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है two three six fifteen forty five.
तो इस क्वेश्चन में आपको ध्यान देना है कि देखिए जब ये क्वेश्चन करेंगे, जब हमने डिफरेंस किया तो डिफरेंस से हमें कुछ भी नहीं मिला यहाँ से, टू बना वो सिक्स और ट्वेंटी वन, तो ये एक लेंथी प्रोसेस हो गया। तो इससे बचने के लिए देखिए आपने जो क्वेश्चंस किए हैं पहले, अब आपको कौन से क्वेश्चन मेथड्स पता हैं। डिफरेंस का मेथड है, ये किसी के स्क्वायर्स नहीं है, ये किसी का क्यूब नहीं है। जब हमारे पास तीनों चीज़ें नहीं होंगी तो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था मल्टीप्लिकेशन से करके। तो देखिए अगर वो आपको आइडिया कैसे देखना है, देखिए यहाँ पे two three six fifteen forty five है, तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ फिफ्टीन फोर्टी फाइव कैसे है, fifteen into three forty five. और जब मैंने थ्री और सिक्स को देखा तो थ्री और सिक्स कैसे बनेगा, थ्री इंटू टू। तो मुझे दो चीज़ें पता लगी कि थ्री इंटू टू सिक्स है और fifteen into three forty five है। तो मेरे पास एक पॉसिबिलिटी बन सकती है कि शायद ये मल्टी ये मल्टीप्लाई करके इसका आंसर आए। तो जब मैंने टू और थ्री देखा, बीच में दो टर्म्स बच जाएंगी, टू का थ्री कैसे बना और सिक्स का फिफ्टीन। तो देखिए यहाँ पे टू और थ्री बन रहा था तो बीच में दो टर्म्स हैं, तो अगर मैं उसको वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ टू को तो वो आता है थ्री, उसके बाद थ्री को टू से किया है सिक्स आता है, उसके नेक्स्ट टर्म क्या होनी चाहिए टू पॉइंट फाइव, तो वो क्या होगा six into two point five fifteen और fifteen into three forty five. तो ऐसे ही फोर्टी फाइव के आगे कौन फोर्टी फाइव किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि नेक्स्ट टर्म मिलेगी थ्री पॉइंट फाइव से। तो यहाँ पे मल्टीपल हो रहा है पॉइंट फाइव के डिफरेंस से। तो हर पहले वन पॉइंट फाइव है, फिर टू, फिर टू पॉइंट फाइव, फिर थ्री, फिर थ्री पॉइंट फाइव। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है twelve thirteen twenty two forty seven ninety six question mark. तो इसमें भी देखिए, इसमें मैंने दो मेथड बताए हैं आपको, आपकी जो हमने अप्रोच, किस अप्रोच से आप करेंगे आपकी मर्ज़ी है, बट यहाँ पे जो राइट लेफ्ट हैंड साइड वाला मेथड है वहाँ पे वही डिफरेंस निकाला हमने one nine twenty five forty nine और ब्लैंक। तो जब मैंने डबल डिफरेंस किया तो वहाँ पे आता है एट सिक्सटीन फोर्टीन और एट सिक्सटीन फोर्टीन तो इसका मतलब एट की एट के मल्टीपल हुआ ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट ब्लैंक में क्या आएगा थर्टी टू, तो थर्टी टू आया तो उसकी ऊपर वाली ब्लैंक में क्या होगा forty nine plus thirty two eighty one. तो ये हमारा क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा। बट अगर आपको स्क्वायर्स आएंगे तो आप देखोगे one nine twenty five forty nine ये किसके स्क्वायर्स होते हैं, ये हैं ऑड नंबर्स के squares, one square three square five square seven square. तो आपका नेक्स्ट जो ब्लैंक आएगी वो क्या आएगी नाइन का स्क्वायर, वो होता है एटी वन। तो हमारी मिसिंग टर्म आएगी ninety six plus eighty one is equal to one seventy seven. अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है twelve sixty five two sixty four one five nine two one nine one five nine three. तो देखिए इस क्वेश्चन में जब आप करेंगे तो सबसे पहले मैंने आपको डिफरेंस फाइंड आउट करके बताया, तो डिफरेंस से हमें कुछ भी नहीं मिलेगा यहाँ पे, तो इसलिए हमारी डिफरेंस वाली अप्रोच स्टार्टिंग में ही गलत हो जाएगी, तो हमें कुछ और अप्रोच लगानी पड़ेगी। तो देखिए इसमें अब आपको स्क्वायर्स पता है, ये किसी के स्क्वायर्स भी नहीं है, ना ये क्यूब्स के अराउंड है किसी के, तो हमारे पास डिफरेंस भी नहीं यहाँ पे अप्लाई होगा, स्क्वायर्स भी नहीं, क्यूब्स भी नहीं। अब हमारे पास क्या बचता है, मल्टीप्लाई। तो, तो मैं मल्टीप्लाई करके देखता हूँ। और इन क्वेश्चंस में देखिए जब आपका डिफरेंस निकाला था आपने तो आपका लास्ट वाला डिफरेंस वन आया था। तो अगर वन डिफरेंस आ रहा है और बीच में फर्स्ट में fifty three one ninety nine, तो पहले डिफरेंस कम हुआ फिर ज़्यादा हुआ, तो इसलिए आपको डिफरेंस वाली अप्रोच वहीं छोड़ देनी है। तो जब मैंने मल्टीप्लाई वाले मेथड से किया तो मुझे एक आइडिया लगा कि वन फाइव टू नाइन टू जो है उसको अगर मैं वन से मल्टीप्लाई किया है तो वो वन फाइव नाइन टू बनेगा, और उसमें अगर वन ऐड किया है तो वन फाइव नाइन थ्री बन रहा है। ऐसे ही जब मैं स्टार्टिंग में आऊँगा तो मुझे एक आइडिया होगा कि अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट होगी तो आप वो कैलकुलेशन आपको यहाँ हेल्प करेगी कि ट्वेल्व इंटू फाइव सिक्सटी होता है, और अगर मैं सिक्सटी को फाइव के साथ ऐड करूँ तो सिक्सटी फाइव। तो चलो मेरा एक लास्ट में मेरा इंटू वन प्लस वन बन रहा है, स्टार्टिंग में मेरा इंटू फाइव प्लस फाइव बन रहा है। तो इसका मतलब ये पैटर्न ऐसे फॉलो होना चाहिए, मतलब बीच में आना चाहिए इंटू फोर प्लस फोर, फिर उसके बाद इंटू थ्री प्लस थ्री, उसके बाद इंटू टू प्लस टू। तो यहाँ पे जब मैंने किया इसको तो सिक्सटी फाइव को जब मैंने वही अप्रोच के साथ किया इंटू फोर प्लस फोर तो वो टू सिक्सटी फोर बनेगा। उसके बाद मैंने टू सिक्सटी फोर को जब वैसे उसी अप्रोच के साथ किया इंटू थ्री प्लस थ्री के साथ तो वो बना seven ninety two plus three seven ninety five. तो अगर आपको वेरीफाई कर रहे हैं कि मेरा मेथड सही है या गलत, तो आप सेवन नाइन्टी फाइव को इंटू टू करना प्लस टू करना, तो देखिए आपका आंसर वन फाइव नाइन टू ही बनेगा। तो इसका मतलब अगर मुझे फर्स्ट और लास्ट वाले से पता लग रहा है कुछ चीज़ें, तो अगर मैं उस पैटर्न को फॉलो कर रहा हूँ तो मेरे मुझे एक वो उस उससे एक आंसर मिलता है, उसको मैं वेरीफाई करके वो मुझे आंसर देगा। तो जो मिडल वाली टर्म है, जब भी किसी नंबर सीरीज़ में मिडल में कुछ पूछा जाता है तो आप उसको वेरीफाई करके ज़रूर देखना, क्योंकि क्या पता वो दूस वो और कोई पैटर्न भी फॉलो कर सकता है। अगर आप वेरीफाई करोगे तो आपको एक श्योरिटी मिल जाएगी और आपके वो क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine five six question mark twenty three sixty one eighty three. तो आपको मैंने पिछले वीडियोस में बताया था कि जब भी सेकंड टर्म जो है फर्स्ट टर्म के हाफ के अराउंड होगी, यहाँ पे जो फाइव है वो नाइन के हाफ के अराउंड है, तो हम क्या करेंगे वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन देखेंगे, वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का यूज़ होगा उस सीरीज़ में। तो देखिए इस सीरीज़ में क्या होगा, नाइन इंटू जब मैं पॉइंट फाइव कर रहा हूँ तो वो फोर पॉइंट फाइव आता है। तो जब मैंने नाइन को उसके बाद उसके साथ में अगर पॉइंट फाइव ऐड कर रहा हूँ तो वो फाइव भी बन रहा है। तो देखिए अब मुझे फर्स्ट टर्म तो मिल गई ऐसे, अब मैं लास्ट वाली करके देखी कि सिक्सटी को जब मैंने थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया तो प्लस थ्री ऐड किया तब भी वन एटी थ्री बन रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं इस चीज़ को आगे फॉलो कर सकता हूँ बीच वाली टर्म्स में, मतलब जिस नंबर के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है वो नंबर उसी के साथ वो ऐड ऐड करेंगे तो वो नेक्स्ट वाला नंबर मिलेगा। तो मैंने नेक्स्ट वाले न, उस इसी पैटर्न को फॉलो करके फाइव का निकाला, तो जब मैंने फाइव को किया तो five into one plus one six, वो भी ठीक आ रहा है। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, देखिए पॉइंट फाइव का डिफरेंस लेना है मुझे, क्योंकि वन लिया था और लास्ट में थ्री आया है, तो मैंने देखा कि बीच में तीन टर्म्स आएगी तो मैंने पॉइंट फाइव का डिफरेंस लिया। नेक्स्ट टर्म में क्या होगा, six into one point five plus one point five, वो आया टेन पॉइंट फाइव, तो मेरा टेन पॉइंट फाइव आया। अब मुझे ये देखना है कि ये टेन पॉइंट फाइव ठीक है कि नहीं, तो उसके लिए मैंने नेक्स्ट स्टेप किया हुआ है ten point five into two plus two, ten point five into two बनेगा ट्वेंटी वन प्लस टू बनेगा ट्वेंटी थ्री। तो इसका मतलब जो मेरी अप्रोच मैंने लगाई थी वो बिल्कुल सही है। तो आपने आ, आगे देखेंगे कि ट्वेंटी थ्री को जब मैं टू पॉइंट फाइव के साथ मल्टीप्लाई करूँगा, ऐड करूँगा टू पॉइंट फाइव, तब भी वो से सही टर्म देगा सिक्सटी, और लास्ट में sixty into three plus three one eighty three. तो इन क्वेश्चन में आपने ध्यान देना है, अगर स्टार्टिंग और एंड में कोई पैटर्न एक ही चीज़ फॉलो कर रही है, आपको बीच में भी वही लगा के देखनी है। अगर तो उससे आंसर आता है तो उसको आंसर को वेरीफाई करें तो आपका ये सही होगा, गलत होने के चांसेस कम होंगे वेरीफाई करने से। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है one sixty eight, two twenty four, two eighty eight, question mark four four zero. तो देखिए अगर आपको स्क्वायर्स आएंगे यहाँ पे तो आप देख के बता दोगे कि ये थर्टीन के स्क्वायर के अराउंड है, फिर फिफ्टीन के, फिर सेवनटीन के, फिर ट्वेंटी वन के। तो यहाँ पे देखिए one sixty eight, two twenty four, two eighty eight, four forty, ये किसके स्क्वायर के अराउंड है, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव, सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन। तो स्क्वायर्स माइनस वन किया हुआ है मैंने, तो उससे ये मुझे आंसर मिलेगा। तो मैं आपको हर वीडियो में कुछ चार पांच स्क्वायर्स आपको बता दूंगा ऐसे कि जो आपको याद होते रहेंगे धीरे धीरे, आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करना पड़ेगा उनको याद करने के लिए। जैसे मैंने इस वीडियो में पांच स्क्वायर्स बताए हैं, मैंने एक पहले भी क्वेश्चन किया था उसमें भी दो तीन स्क्वायर्स के बारे में बताया हुआ है। तो ये स्क्वायर्स मैं आपको ट्वेंटी फाइव थर्टी तक ऐसे ही वीडियोज़ में बताता रहूँगा, तो आपको उसके लिए वीडियो फॉलो करना पड़ेगा। और बस आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you.